जीवो तुम्हारी वज़े से मैंने उससे अपने लाइफ से जाने दिया लेकिन अब नहीं शुट आप बस करो आज जुन्पियों की बर्सडे पार्टी है क्या जुन्पियों ने आपको यहां भेज़ा है नहीं जान्दी मैडम ने खुद मुझे यह इंविटेशन आपको देने के लिए कहा है जुन्पियों की ममी ने मैं यहां पास में ही था तो सोचा तुम से आगी मिलूं इजुन्पियों से मकाओं में फाइट होने के बाद वहां जाने की हिम्मत नहीं हुए और वोगिन अपने घर में लड़कियों के साथ बिजी है क्या तुम भूल गया है तुमने मुझ से भी लड़ाई की थी आप राइट एक काम करो तुम उठो और मुझे पंच मारो चलो जल्दी करो अब इंगेजमेंट करवा दी पता नहीं है शेंग यों कहां से मिल गई माम को और सब लोग ठीक है सीधे पूछ लो जैन्दी कैसी है वो बिल्कुल ठीक है मैंने पूछा तुमसे उसके बारे में और मुझे लगता है मुझे यहां देखकर तुम्हें खुशी नहीं हुई मुझे तो बहुत कुशी हुई है मुझे भी हुई लेकिन आप यहां कैसे मैं यहां किसी को ढूंड रही हूं अरे, अपने नाम तो बता दो कम से कम जान्दी, मेरा नाम जान्दी है ओके, जान्दी और मेरा याद है? हाँ, है शेंग यॉंग युनिफॉर्म से तो तुम स्कूल की स्टुडेंट लगती हो सीनियर या जुनियर? सीनियर हूँ मैंने शिन्वा युनिफॉर्सिटी में आनमशन लिया है, यही पड़ूंगी, तुम मेरी दोस्बन होगी? मैं? तुम्हें मगाओं में देखर ही पता लग गया था, कि तुम बहुत क्यूट बच्ची हो क्या का बच्ची? यह चुन्पियों कहां छुपा बैठा है यह मंकी जिसी हरकते करना बंद करो, समझी? और अब चलो जाओ यहां से मेरी बाद ज़रा ध्यूपा जुन्पियों अब से हमारे साथ युनिवर्सिटी में पड़ेगा हाई चेन तुम आज मेरे साथ जाने के बचा है यहां पर इनके मदद कर दो जैन्दी गोयल फिर मुझे छोड़के जा रही हो तुम दो नो बाद लीजर्सिटी मेरे जा प्यां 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 जाओ यूदाँ कि यह आशिंग बड़ी इंट्रेस्टिंग केरेक्टर है हाँ जैन्दी के बाद हमने ऐसी कोई लड़की नहीं देखी मेरी सिच्वेशन पर बहुत हसी आरी तुम दोनों को एक्चली तुमारी फ्यॉन से बहुत फणी है वो मेरी फ्यॉन से नहीं है अच्छा पर मुझे वो बहुत पसंद आई वो बाकी अमीर लड़कियों के जैसी घमंडी नहीं है वैसे तुम दोने इतने क्लोस कब आए वो कह पर बहुत हो गया तुम दोनों का बहुत सुन लिया मैंने खुद को दोस्त कहते हो तुम दोनों है पर बीच अटाओ अगर हमें कुछ करना होगा अगर हमने नहीं किया तो यह भी जरा फ़स जाएगा एंगीजमेंट तो पहले सी अरेंज़ है पर वो लड़की अच्छी है क्या क्या तुम वो जेके गृप की वारिस है अगरा हुआ है बहुत थंद है देखना इसे ऐसे क्यों बैठे हो कुछ हो गया है बताइए क्या यह सच है कि जुनपियों ने एंगीजमेंट कर ली है आपको कैसे पता चला यह सच है अब हम क्या करेंगे तोचा था कोई खबर ना मिलना मतलब अच्छे खबर होना होता है मतलब हमारा क्या होगा अब मैं इसकी कुछ नहीं लगती हूँ ऐसे देख रहे हैं क्यों नहीं लगती पिछले साल तुम्हारी जुनपियों से शादिया होने वाली थी बिलकुल लगती हो हृट हो गई और यह नई लड़की अचाना कहा से आ गई मुझे तो यकीन नहीं हो रहा उसने तुम्हारी जगा कैसे ले ली रुको एक मिनिट देखो तो सरा आखर ये लड़की है कौन और उस लड़की का नाम क्या है हेलो एवरिवान हाई इतने सारे फ्रूट्स ये बढिया है मेरा नाम हाशिन यॉंग है मैं जानदी के बेस्ट फ्रेंड हूं हम एक दूसरे के बहुत क्लोज है आपसे मिलकर अच्छा लगा अच्छा हाशिन यॉंग वाह बहुत प्यारा नाम है है खुद्वि बहुत प्यारी है अब जब तुम जेहन्दे के बेस्ट फ्रिंड ओन तब तुम यह और कभी भी कभी आ सकती हो सही का नहुत weaker अब सैवके में घर समझना कभी भी आ सकती हूं thank you so mutual आज रात में यहीं सोचती हूं क्या कहां मुझे लगता है जैसे मैंने से पहले कहीं देखा है सही का मुझे भी यह लगता है कहीं देखा इसे जानदी रूम में चले यह तो पजामा पाटी जैसा है मैं हमेशा से यह करना चाहती थी यह रूम तो बहुत प्यारा है। सेच में. इंट्रेस्टिञ है न? क्या इंट्रेस्टिम है? मकाव में तुमसे और जुनपियो से मिलना जैसे किसमत में लिखा हुआ था. तुम जुनपियो को जब मकाव में थी तब से जानती हो ना? हाँ जब उस्से देखा था तभी पसंद आ गया था हमारी एंगेज्मेंट ऐसे हालत में हुई कि सब पागलपन लग रहा था लेकिन जब मैंने उसे देखा तो मेरा तिल तेजी से धरकने लगा चान्दी क्या तुमने कभी ऐसा फिल किया है क्या तुम्हें कभी किसी से प्यार हुआ है बताओ नो मुझे कौन है वो कैसा दिखता है वो पुरा गधे जैसा दिखता है गधे जैसा जब मैं उसके साथ होती हूं मैं भी पुरी गधे हो जाती हूं ऐसा लड़का है वो आँ समझ गई वो बहुत ही कूल और अच्छा लड़का होगा चुन्पियों तो वाइन जैसा है वाइन थोड़ा कड़वा थोड़ा डिफरेंट जिसका एक सिप पीते ही पूरी बॉड़ी में बढ़ जाए एक मिनिट कहीं जुन्पियों को कोई और लड़की पसंद नहीं है क्या फरक पड़ता है अपसे वो मुझे ही पसंद करेगा पाइन ऐन खुड के लिए अशा कुछ नहीं मांगा जो मुझे पसंद हो आप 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 कि अ लो आगई तुम्हारी फ्यांसे यह मंकी यहांपे क्या कर रही है अब इमर्जन्सी प्लान बनाना पड़ेगा तुम और एजुंक क्या कहां जा रहे हो डेट पर नहीं अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ वो कोईल को सिर्यूस करना चाहता है लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूँगी वैसे जुंकियो सर भी इसी होटेल में है तुम यहां क्या कर रही हो यहां क्या रही हो